आज हम बनाएँगे matar aloo ki sabji. ये बहुत अच्छी बनती है और ये बहुत लोगों को पसंद भी आती है और ये टेस्टी लगते बनते हैं और इसे मैं बहुत ही अलग तरीके से बना के दिखाऊँगी। तो चलिए सबसे पहले इसे हम क्या करते हैं कि सबसे पहले हमने यहाँ पे कढ़ाई में ना थोड़ा जीरा डाला है। आलू को हमने धो के काट के इसे हम फ्राई करेंगे और थोड़ा हल्दी डाल देते हैं। और अब इसे मैंने कटे हुए आलू को यहाँ पे हमने डाल के इसे भूनना है। मैंने जितने भी आलू लिए हैं सब इसमें डालूँगी। ये हमने यहाँ पे ना नए आलू रखे हैं जो छोटे वाले छोटे छोटे भी अगर है तो वो भी लेके नए वाले और उसे डालिए, उसे भूंजिए, उसकी भी सब्ज़ी बनाइए तो बहुत ज़्यादा ही टेस्टी आती है क्योंकि नए आलू नए सीज़न में निकलते हैं तो matar aloo ki sabji बहुत ही अच्छी रेसेदार बनती है। और हल्दी यहाँ पे डाल दिया है कि थोड़ा कलर भी आ जाते हैं और अच्छे से भुंजा देते हैं और इसमें हमने नमक थोड़ा मिला देंगे। नमक मिलाने से सब आलू में जल्दी पक भी जाते हैं तो इसीलिए इसे हम मिला के सबको भूंज लेते हैं थोड़ा। सबसे पहले भूंज के इसे हमको निकालना है, इसलिए हम भूंजेंगे। ये अब हम रेडी हो गए, चाहे तो थोड़ा दो तीन मिनट और आप भून सकते हैं। और अब इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में। और उसी कढ़ाई में हमने फिर से तेल डाला है। यहाँ पे तेल सरसों के लिए है, मस रिफाइंड तेल भी ले सकते हैं। और इसमें हमने मेथी, सौंफ और मस्टर्ड सीड और इन सब चीज़ों को हमने डाला है, तेज़पत्ता डाल के। और अब इसमें हमने कटे हुए प्याज को इसे भूनना है। और अब इसे हम भूंजेंगे एक दो मिनट के लिए। यहाँ पे क्या करना है, हम कटे हुए मिर्ची को भी डाले हैं। इसे डालने से थोड़ा सा तीखा और स्वाद भी अलग आते हैं। प्याज अब यहाँ पे हमारे भूंज के रेडी हुए हैं और अब इसमें हम टमाटर के टुकड़े डालकर इसे हम पकाएँगे, थोड़ा नमक डालकर, क्योंकि इस टमाटर को हमको तब तक पकाना है जब तक ये पूरी तरह से पक न जाए और इसी में सब सब्जी को हमको मिलाना है, क्योंकि पेस्ट नहीं बनाने हैं। और यहाँ थोड़ा नमक डाल के अगर इसे हम कढ़ाई में इसी बर्तन में भूंज लेते हैं हल्के धीमे आंच पे, तो ये पेस्ट तैयार हो जाते हैं। टाइम से पाँच दस मिनट तो आपके पास समय बच जाएँगे। तो हमने इसी तरह से समय बचाने के लिए हमने यहाँ पे पेस्ट ना बनाकर कढ़ाई में ही ऐड किए हैं। और ये देखिए बिल्कुल ये रेडी हो गए हैं, गल गए हैं, मेरे टमाटर और प्याज मिक्स हो गए हैं। और अब आप इसमें हम अदरक और लहसुन का पेस्ट कूट कर हमने डाला है। यहाँ पे आप पेस्ट डाल दीजिए, हमने यहाँ पे कूट के मिलाया है। तो और इसी में हम सब मसाले भी मिलाएँगे। तो अब लाल मिर्च डाल दिए, हल्दी डाल देंगे एक छोटे चम्मच, जितनी आपकी सब्जियाँ हैं उस हिसाब से डालें। और एक चम्मच हमने यहाँ धनिया लिया है छोटे चम्मच से, और गोलकी और जीरा के पाउडर भी यहाँ पे डाल दिए, सारे मसाले यहाँ पे डाल दिए। और इसे धीमी आंच पर इसे भूनते रहना जब तक तब तक ये तेल न छोड़ने लगे या भूंज कर पूरी तरह से पक न जाए। यहाँ पे लाल मिर्ची हमने कलर आने तक के लिए डाले हैं, और आप चाहें तो डालिए या नहीं भी डाल सकते हैं।
और ये भी देखिए भूंज कर पूरी अच्छी तरह से ये रेडी हो गए हैं।
मसाले जो सूखे सूखे जैसे लग रहे हैं ना, उसे आप थोड़ा पानी डाल के इसे गीला कर सकते हैं और ताकि इसमें हम जब आलू पूरे डाल के इसे मिलाएँ तो मसाले उसमें आलू में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, घुल मिल जाए, ठीक है। तो इस तरह से थोड़ा आप कर सकते हो, नहीं तो थोड़ा तेल डाल के भी आप कर सकते हैं।
अगर आप तेल कम खाते हैं तो आप इसी तरह से बनाइए, अगर ज़्यादा खाते हैं तो फिर उसमें आप डाल सकते हैं ताकि आपको अलग से पानी थोड़ा डालने की ज़रूरत ना पड़े। और ये थोड़ा हमने जो गीला किया था फिर से पानी डालकर ना उसे में इस सब्ज़ी में डाल लिए सारे। देखिए कितना अच्छा सब आलू में मिक्स हो गया है मसाले। और थोड़ा दो तीन मिनट के लिए इसे भूनेंगे भी इसके साथ ताकि मसाले की टेस्ट इसमें आ जाए। और अब इसमें हम पानी डालकर इसे ढककर छोड़ देंगे। इसे भी थोड़ा पानी ढकने के पकाएँगे। इसे धीमी आंच पर इसे सीझने देंगे, कम से कम करीब दस मिनट या पंद्रह मिनट तो लग ही जाते हैं। और ये देखिए ये मेरे आलू यहाँ पे हो गए। तो अब मैंने इसमें मटर डाल के इसे चलाना है और दो तीन मिनट। और इसमें हम लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाले के पाउडर यहाँ पे डाल देना है और इसे भी दो तीन मिनट ढक के अब इसे पकाएंगे, क्योंकि मटर ये तो सीज जाएंगे तुरंत। तो इसीलिए इसे हम बस थोड़ा समय के लिए ही रखना है, ज़्यादा देरी नहीं, और धीमी आंच गैस के रखना है। अब इसे ढक के दो तीन मिनट तक पकाएंगे। ये देखिए रेशेदार aloo matar ki sabji बिल्कुल बन गई है ना, अच्छी लग रही है ना, टेस्टी भी है बिल्कुल। यहाँ पर आपको मेहनत भी बचेगी और आप कम समय में aloo matar ki sabji बनाएंगे। नए आलू को ऐड करिएगा तो ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। और इसी तरह से आप ऊपर से गार्निश कर लीजिए धनिया डालकर। और अब है कि ये रेडी हो चुके हैं, तो आप इसे रोटी चपाती के साथ, पूरी के साथ खा सकते हैं। अगर ये वीडियो मेरे पसंद आए तो वीडियो को मेरे लाइक कर दें और
शेयर कर दें, और वीडियो पसंद ना आए तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं।